नमस्कार, पटना मेट्रो में आपका स्वागत है। अगला स्टेशन मलाही पकरी है। दरवाजे बाईं ओर खुलेंगे। यात्रियों से अनुरोध है कृपया दरवाजे से हट के खड़े हों। तो पटना वासियों, अब जल्द ही पटना मेट्रो की शुरुआत होने वाली है और नितिन नवीन ने कैमरे के ऊपर आके सब कुछ बता दिया है कि आखिरकार ये कब से शुरू होने वाला है और आखिरकार ये जो प्यारा सा धुन है जिसके इंतजार में अब तक तमाम पटना वासी जो है कई मुद्दतों से पलके बिछाए हुए हैं, वो दौर कब शुरू होने वाला है तो मैं आज आपको सब कुछ बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। पटना मेट्रो जिस दिन से ये काम शुरू हुआ उसके बाद से पटना वासियों के निगाहों में बस यही दौर रहा था कि आखिरकार पटना मेट्रो की शुरुआत कब होने वाली है, आखिरकार पटना में मेट्रो कब शुरू होगा और पटना मेट्रो सिटी कब बन जाएगा। तो बहुत जल्द ही पटना में पटना मेट्रो शुरू होने वाला है और नितिन नवीन जो कि बिहार सरकार में मंत्री हैं, उन्होंने आके कैमरे के ऊपर सब कुछ बता भी दिया है। आज तक की टीम जब उनसे बातचीत करने के लिए पहुंची और पूछा कि आखिरकार पटना में मेट्रो कब से दौड़नी शुरू हो जाएगी, तो उन्होंने कहा कि जल्दी ही इसकी शुरुआत होने वाली है और हम लोगों ने लक्ष्य तो 2026 का रखा था, लेकिन हम लोग चाहते हैं कि पहले फेज की जो शुरुआत है वो 2025 में ही हो जाए। इसके लिए कहीं ना कहीं कामों में तेजी लाने का प्रयास किया जा रहा है। हम लोग हर तीन महीने पे बैठ के मीटिंग कर रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि 2025 में ही पटना मेट्रो की शुरुआत हो जाए। नितिन नवीन ने यह भी बताया कि इसके लिए बड़े मुस्तैदी के साथ काम चल रहे हैं, अधिकारियों से कर्मचारियों से लगातार हम लोग मीटिंग ले रहे हैं और कोशिश यही है कि चुनाव से पहले पटना में पटना मेट्रो जो है वो शुरू हो जाए। और जो आप तमाम लोगों का इंतजार है कि भाई आखिरकार पटना में मेट्रो कब शुरू होगा, वो इंतजार बहुत जल्दी खत्म हो जाए। मैं आपको बता दूं कि पहला जो फेज शुरू होगा मेट्रो का, उसमें पहला फेज मैं आपको बता दूं कि बैरिया बस स्टैंड से लेके मेट्रो की जो शुरुआत होगी वो मलाही पकरी तक होने वाली है। और आपको ये भी बता दूं कि ये कुल दूरी जो है वो 6.4 किलोमीटर की होगी। इसके अंडर में कई सारे और भी स्टेशन बनाए जाएंगे और पहले फेज के अंतर्गत लगभग 24 स्टेशनों का नाम भी क्लियर हो चुका है कि आखिरकार वो 24 स्टेशन कौन-कौन से होंगे। और पहले फेज की जो तैयारी है वो शुरू कर दी गई है बिहार सरकार की तरफ से। बिहार सरकार के मंत्री नितिन नवीन आके ये बात भी बताते हुए नजर आते हैं कि भाई बहुत जल्दी ही ये सब कुछ शुरू होने वाला है। यानी आप लोग जो दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, लखनऊ, बाकी शहरों के हिसाब से अब पटना भी में भी मेट्रो दौड़ेगी और पटना में भी कहीं ना कहीं यात्रियों के लिए बहुत ज्यादा सुविधा मुहैया पटना मेट्रो कराएगी। जिस तरीके से आप दिल्ली में देखते हैं कि किस तर्ज पे मेट्रो चलती है, आम जनमानस को उससे कितना ज्यादा सुविधा होता है, ऐसा अब पटना में भी शुरू होने वाला है और बहुत जल्द शुरू होने वाला है। लक्ष्य 2026 का था, लेकिन 2025 में ही यानी एक साल पहले ही इस फेज की शुरुआत कर दी जा रही है। मतलब एक साल पहले ही पटना में मेट्रो दौड़नी शुरू हो जाएगी और पहला मेट्रो जो है वो बैरिया बस स्टैंड से लेके मलाही पकड़ी तक का ये जो स्टेशन आएगा उसमें दौड़ेगी मेट्रो और उससे आम जनमानस को सुविधा पहुंचेगा। खेमनी चक और बाकी इलाकों में जो है एलिवेटेड स्टेशन बनाए जा रहे हैं, मेट्रो स्टेशन बनाए जा रहे हैं, जिसका ढांचा बिल्कुल तैयार भी हो गया है और अब बहुत जल्दी वो परिपूर्ण रूप से भी तैयार हो जाएगा। मतलब 2025 का जो लक्ष्य दिया गया है उसके ऊपर बहुत तेजी से इधर काम शुरू भी हो गए हैं और उसके लिए काम किया जा रहा है। लगातार अलर्ट मोड पे काम हो रहे हैं, लगातार काम हो रहे हैं, दिन रात लग के जो भी कर्मचारी हैं वो लगे हुए हैं कि किसी तरीके से भी 2025 में ये मेट्रो जो है उसकी शुरुआत कर दी जाए। और नितिन नवीन ने भी इसकी जानकारी दी है कि हर तीन महीने पे हम हर एक कर्मचारियों के साथ मीटिंग करते हैं, बैठते हैं, जिसमें बिहार के अन्य मंत्री भी शामिल होते हैं और हम लोग इसी के ऊपर जोर देते हैं कि कैसे भी करके 2025 तक मेट्रो की शुरुआत की जाए। बाकी 2026 का लक्ष्य रखा गया है, यानी 2026 आते आते पटना के कई अन्य जगहों पे भी आपको मेट्रो सेवा मिल जाएगी आसानी से। आप आसानी से मेट्रो में बैठ के पूरे पटना का भ्रमण कर सकते हैं। अपने जगह पे जहां आपको जाना है, ऑफिस, स्कूल, वहां पे आसानी से पहुंच सकते हैं बिना किसी जाम का सामना किए हुए। मतलब आप जब अभी पटना में निकलते हैं उस वक्त आपको ये डर रहता है कि आप ऑटो से या फिर बस से जा रहे हैं तो हो सकता है आपको जाम मिल जाए, लेकिन जब आप मेट्रो से ये मेट्रो की सेवा लेंगे और मेट्रो से ये सफर तय करेंगे तब सफर बहुत आसान होगा और जल्द ही ये सब कुछ होने वाला है। जल्द ही अपना पटना जो वो है वो मेट्रो सिटी में तब्दील होने वाला है। बाकी इस खबर को लेके और जिस तरीके से नितिन नवीन ने अलर्ट मोड की बात की कि इसके ऊपर काम चल रहा है, पूरा एकदम से विभाग अलर्ट है, उसको लेके आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है और मेट्रो की शुरुआत होने वाली है पटना में, इसको लेके आप क्या सोचते हैं और आपका नजदीकी मेट्रो स्टेशन कौन सा होगा, इसके बारे में भी अगर आप कुछ बताना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।